बच्चों, सुबह की ताजी हवा, उगता हुआ सूरज, नदियों का बहता हुआ पानी, ये सब कितने खूबसूरत लगते हैं। वास्तव में हमारे आसपास का यही आवरण, यही प्राकृतिक सौंदर्य हमारा पर्यावरण है। आज का हमारा टॉपिक है पर्यावरण। अध्ययन में सुविधा के लिए हम अपने पर्यावरण को कुछ अलग-अलग भागों में बांट देते हैं, जैसे कि प्राकृतिक वातावरण या सामाजिक वातावरण या आर्थिक वातावरण और राजनैतिक वातावरण। ये वो तत्व हैं जो सभी आपस में मिलकर वास्तविक पर्यावरण का निर्माण करते हैं। पर्यावरण के बारे में हम देखें तो इनकी कुछ परिभाषाएँ निकल कर आती हैं जो इनके अर्थ को और अधिक स्पष्ट कर देती है। इनमें से एक परिभाषा को देखें, वास्तव में वातावरण या पर्यावरण का अर्थ उन सभी भौतिक और जैविक व्यवस्था से है जिसमें सभी जीवधारी, चाहे वो मनुष्य हो या पशु पक्षी हो, रहते हैं, निवास करते हैं। इस तरह हमने देखा कि वास्तव में चाहे हम हवा की बात करें, मिट्टी की बात करें और उसमें उत्पन्न होने वाले पेड़ पौधों की बात करें, या हम एक ऐसे वातावरण की बात करें जिसमें मनुष्य सांस लेता है, जीवित रहता है, ये सभी आवरण आपस में मिलकर पर्यावरण का निर्माण करते हैं। अब क्योंकि पर्यावरण चाहे वो मनुष्य हो, पशु पक्षी हो, कोई भी जीव हो, उनके जीने के लिए बहुत अधिक आवश्यक है। तो आइए देखते हैं कि इनके आधार पर पर्यावरण का क्या महत्व है। पर्यावरण के महत्व में सबसे पहले हम देखते हैं कि पर्यावरण उत्पादन के लिए संसाधनों की आपूर्ति करता है। किसी भी प्रकार का उत्पादन करना हो तो उसमें पानी की आवश्यकता है, मिट्टी यानी कि भूमि की आवश्यकता है और बहुत सारे ऐसे प्राकृतिक संसाधन हैं जो इस उत्पादन के लिए कच्चे माल का काम करते हैं। तो वास्तव में ये कच्चा माल, भूमि और साथ ही साथ जल, जो कि किसी भी उत्पादन क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है, ये सभी आपस में मिलकर उत्पादन कार्य करने में सहयोगी होते हैं। और दूसरा इसका महत्व इसलिए है क्योंकि पर्यावरण जीवन का पोषण करता है। हमने बात कही पशु पक्षी, जीव जंतुओं की या फिर मनुष्य की, सभी को जीवन जीने के लिए जल की, वायु की आवश्यकता होती ही है। तो कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि सभी जीव जंतुओं का पालन पोषण पर्यावरण की गोद में ही होता है।
तीसरा एक महत्व यहाँ पर ये है कि ये प्राकृतिक अवशेषों को अपने भीतर समाये रखता है। हमने पिछले अध्यायों में भी देखा कि बहुत सारे जो महत्वपूर्ण खनिज है, महत्वपूर्ण जो ईंधन के रूप में जिनका हम प्रयोग करते हैं, वो सभी प्रकृति प्रदत्त ही होते हैं, प्रकृति द्वारा ही हमको प्राप्त होते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि प्रकृति अपने गोद में बहुत सारे महत्वपूर्ण संसाधनों को समाहित करके रखती है। तो ये एक इसलिए भी हम इसको महत्वपूर्ण मान सकते हैं। एक महत्वपूर्ण कार्य ये भी है पर्यावरण का कि जीवन की गुणवत्ता को ये बनाए रखता है। एक बहुत अच्छा जीवन जीने के लिए, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हमको शुद्ध वायु की आवश्यकता होती है, ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, हमको अच्छे शुद्ध पेयजल की ज़रूरत होती है। तो प्रकृति ही, पर्यावरण ही इन सभी ज़रूरतों को पूरा करती है, फिर चाहे वो मनुष्य के लिए हो या फिर अन्य किसी जीव जंतु के लिए। और साथ ही यहाँ पर हम देखते हैं कि पर्यावरण की अपनी कुछ समस्याएँ भी हैं। हमने देखा कि पर्यावरण के बिना हम जीवित नहीं रह सकते हैं। हवा, शुद्ध जल, शुद्ध वायु, ये सभी के लिए अनिवार्य आवश्यकता है। हम पर्यावरण से इन सभी चीज़ों को लेते तो हैं, ग्रहण तो करते हैं, लेकिन शायद हम इस बात पर कभी विचार नहीं करते कि प्रकृति किस तरह से कई समस्याओं से जूझते हुए भी हमारे प्राणों की रक्षा कर रही है। और जिन समस्याओं को वो फेस कर रही है, जिन जो समस्याएँ प्रकृति के सामने हैं, वो कहीं ना कहीं मनुष्यकृत है, हम ही उसके लिए उत्तरदायी हैं। आइए देखते हैं कि ऐसी कौन-कौन सी प्रकृति की समस्याएँ हैं। तो सबसे पहली समस्या तो शुद्ध जलवायु की है, यानी शुद्ध हवा की समस्या है। आपने पिछले दिनों भी देखा होगा, कोरोना काल में लोगों को, लोगों ने महसूस किया कि कहीं ना कहीं शुद्ध वातावरण, स्वच्छ वातावरण, शुद्ध जलवायु जीवन जीने के लिए बहुत ज़रूरी हो गई। अभी हम देख रहे हैं कि शहरों में पूरे कंक्रीट के जंगल बन गए हैं। अच्छे बड़े जो पेड़ पौधे हैं, चाहे वो फोर लेन सड़कों के निर्माण के लिए हो, परिवहन के किसी कार्य के लिए हो, खनिज संसाधनों के उत्खनन के लिए हो, बहुत सारी चीज़ें जो हमको लगती हैं कि वो देश का, प्रदेश का, उस क्षेत्र का विकास कर रही हैं, कहीं ना कहीं उस विकास का एक दूसरा पहलू भी होता है जो विनाशकारी होता है। विकास हम कर लेते हैं, लेकिन उसके पीछे कितना विनाश हुआ है, कितने पेड़ पौधे कटे हैं, कितना नुकसान हुआ है प्रकृति का, शायद इस पर हम ध्यान नहीं देते। तो ये एक सबसे बड़ी समस्या है। दूसरी समस्या ये है कि शुद्ध जल का अभाव है, शुद्ध पेयजल का अभाव है। हम मानते हैं कि हमारे पास बहुत से नदी नाले, झरने, बड़ी-बड़ी नदियां हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अगर हम जब पेयजल की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा दिखाई देता है जहां पेयजल की समस्या है, शुद्ध पानी की समस्या है, और वो पूरा का पूरा क्षेत्र जल से होने वाली बीमारियों से पीड़ित रहता है। जल से जनित जो रोग होते हैं, जो अशुद्ध जल के कारण होते हैं, उनसे एक बड़ी, बहुत बड़ी आबादी को ये तो बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, या फिर मृत्यु दर भी बढ़ने का एक महत्वपूर्ण कारण होता है। अगर हम पेयजल की बात करें तो हम देखते हैं कि जो बोर का जो पानी होता है वो भी एक समय के पश्चात वो भी दूषित हो जाता है, मट्टी के साथ आने लगता है। निगमों की बात करें, निगम से जो पानी मिलता है उनमें भी टंकी की लगातार साफ सफाई ना हो पाने के कारण वो पीने योग्य नहीं रह जाता है। और नदियों का जल और नहरों का जो जल है उसके बारे में तो हम बिल्कुल अच्छे से जानते ही, हम देखते हैं कि उद्योगों के विकास के साथ साथ इन नदियों का विनाश लगातार होता जा रहा है। बात करें चाहे हम घरेलू कचड़ों की या उद्योग से निकलने वाले कचड़ों की या खेतों में छिड़काव करके जो कीटनाशक पदार्थों की जो गंदगी होती है, ये सब कुल मिलाकर उन नदियों को पीने योग्य उस जल को पूरी तरीके से प्रदूषित कर देती हैं। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है कि जल होते हुए भी पीने योग्य नहीं है। अगली एक महत्वपूर्ण समस्या हमको दिखाई देती है फलदार वृक्षों की। वृक्ष, वृक्षारोपण हम करते हैं। अक्सर आप देखते होंगे कि हम विभिन्न अवसरों पर पेड़ लगाते हैं, वृक्ष लगाते हैं, फोटो खींचते हैं, सेल्फी लेते हैं और हम उसको अपने सोशल मीडिया में पोस्ट करते हैं। लेकिन शायद हम वो दृश्य नहीं देख पाते जब तीन चार दिन बाद उन पेड़ों को सुरक्षा न मिलने के कारण बकरी गाय उन्हें खा जाती है, पानी न मिलने के कारण वो सूख जाते हैं। वास्तव में जिस स्तर पर वृक्षारोपण किया जाता है, अगर उसी स्तर पर उसको बचाने का प्रयास लगातार किया जाए तो शायद अभी जो वायु की, वर्षा की, शुद्ध जलवायु की जो समस्या है वो ना रहे। तो पेड़ों की समस्या है, फोर लेन के कारण लगातार पेड़ों की कटाई हो रही है, खनिज उत्खनन के कारण लगातार जंगलों को साफ किया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं हम अपने विकास के लिए प्रकृति का विनाश कर रहे हैं, जिसका दूरगामी असर हमारे ऊपर ही होने वाला है। साथ ही एक समस्या हम ये भी देखते हैं कि उर्वरा शक्ति का लगातार ह्रास होता जा रहा है। पहले खेतों में रासायनिक खाद या उर्वरक का प्रयोग नहीं के बराबर होता था। आ, साथ ही साथ बड़ी-बड़ी जो मशीनों का हम प्रयोग कर रहे हैं, सिंचाई के जो उन्नत साधनों का प्रयोग कर रहे हैं, आ, उनका प्रयोग नहीं किया जाता था। उस समय भूमि जो होती थी खेतों की, वो उसमें उर्वरा शक्ति काफ़ी होती थी। लेकिन लगातार हमने रासायनिक खादों का प्रयोग किया, उर्वरकों का प्रयोग किया, कीटनाशकों का आवश्यकता से अधिक प्रयोग किया और इसका दुष्परिणाम एक ये हुआ कि भूमि की उर्वरा शक्ति जो थी, उसकी उर्वरकता जो थी, वो धीरे-धीरे घटती गई, कम होती गई। साथ ही एक महत्वपूर्ण समस्या आवास की है। अब इस विषय पर बहुत ज़्यादा बात करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हमने पिछले अध्यायों में भी देखा कि जनसंख्या कितनी तेज़ी से, किस गति से बढ़ रही है और चाहे हमने पर्यावरण की बात की या हमने रोजगार की बात की या हमने आय की बात की, सभी को हमने कहीं ना कहीं जनसंख्या की समस्या से जोड़ कर देखा। बेरोजगारी का कारण हमने देखा कि कहीं ना कहीं बहुत बढ़ती हुई स्पीड स्पीड में जो जनसंख्या बढ़ रही है वो एक कारण है। बहुत सारे कारणों के पीछे जनसंख्या है। ठीक उसी तरह आवास की जो समस्या है उसके पीछे भी एक बहुत बड़ा कारण बढ़ती हुई जनसंख्या है। एक छोटे से क्षेत्रफल में बहुत बड़ी आबादी है, यानी हम कह सकते हैं कि जनसंख्या का जो घनत्व है वो बहुत अधिक है। अब ऐसी कंडीशन में हम ये कह पाना हमारा कि रहने के लिए शुद्ध वातावरण हो, खुला हुआ घर हो, खिड़की हो, सूर्य का प्रकाश वहाँ पर आता हो, ताज़ी हवा आती हो, तो ये सारी चीज़ें सिर्फ एक कल्पना मात्र लगती हैं। वास्तव में जनसंख्या वृद्धि के कारण लोगों को जो रहन-सहन का जो उनका माहौल, उनका जो वातावरण होना चाहिए था, वैसा वातावरण उनको नहीं मिल पाता। मेट्रो सिटीज़ की अगर हम बात करें तो सभी लोग रोजगार के लिए मेट्रो सिटी दिल्ली, बॉम्बे और बड़े महानगरों में पलायन तो करके चले जाते हैं, लेकिन फिर धीरे-धीरे उनको स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आते रहती हैं, आने लगती हैं। इसका सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण कारण कहीं ना कहीं आवास की समस्या है। एक छोटे से घर में बहुत सारे लोगों का रहना या एक छोटी सी जगह में घर का इस तरह से बनाया जाना जहाँ शुद्ध वायु ना आ पाए, जहाँ सूर्य का प्रकाश ना आ पाए, जहाँ शुद्ध पेयजल हर किसी को मिल ना पाए, ये ऐसी समस्याएं हैं जिनका समाधान ढूंढ पाना मुश्किल है। इसी तरह एक समस्या हम देखते हैं ईंधन की। पिछले अध्याय में हमने देखा कि ईंधन के लिए कितने सारे स्रोत हमारे पास हैं। परंपरागत स्रोतों की बात की हमने, गैर परंपरागत स्रोतों की बात की, इसके विकास के लिए हमने योजनाएं देखी। हमने देखी कि चाहे केंद्र सरकार अपने स्तर पर करे या राज्य सरकार अपने स्तर पर करे, लेकिन सभी कहीं ना कहीं ईंधन या ऊर्जा के स्रोतों को बढ़ावा देने के पीछे लगे हुए हैं, लेकिन उससे कहीं स्पीड में जनसंख्या बढ़ रही है। दूसरा एक पहलू ये है कि जनसंख्या बढ़ तो रही है, लेकिन इन ईंधनों का दुरुपयोग भी साथ-साथ बढ़ता जा रहा है। जितनी आवश्यकता है उससे कई गुना लोग ईंधन का प्रयोग कर रहे हैं और फिर इसी इसकी आपूर्ति के लिए वो प्राकृतिक संसाधनों का दुरुपयोग कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ को रोका जाना ज़रूरी है। ये प्रकृति के लिए, पर्यावरण के लिए एक बहुत बड़ी समस्या बनता जा रहा है। एक महत्वपूर्ण समस्या हम ये भी देखते हैं कि प्राकृतिक आपदा जो मनुष्य के हाथ में नहीं है, लगातार बारिश से बाढ़ आना, असमय वर्षा होना, जब ज़रूरत है तो बारिश होती नहीं है और जब नहीं है ज़रूरत तो बारिश होती है। इन सब के पीछे भी कहीं ना कहीं मनुष्य का ही हाथ है। हमने प्रकृति के साथ छेड़छाड़ करके, हमने प्रकृति के साथ खिलवाड़ किया और उसी का दुष्परिणाम आज हम भुगत रहे हैं। प्राकृतिक आपदाओं से सामना कर पाना भी कहीं ना कहीं हमारे हाथ से बाहर हो जाता है, तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या के रूप में हमारे सामने आता है।
अब हम अगर बात करें कि क्या है इन समस्याओं के कारण, क्यों प्रकृति संकट में है, क्यों पर्यावरण के सामने इतनी सारी समस्याओं का खड़ा होना पाया जा रहा है, तो सबसे पहले हम इसके कारणों पर चर्चा करें तो हम यहाँ पे देखते हैं कि सबसे बड़ी जो समस्या है वो है जनसंख्या वृद्धि, जिसके बारे में हमने पहले भी जाना। जिस स्पीड में जनसंख्या बढ़ रही है उस स्पीड में हम प्राकृतिक संसाधन नहीं है हमारे पास, उस स्पीड में ईंधन नहीं है, ईंधन के, के स्रोत हम नहीं बढ़ा पा रहे हैं, ऊर्जा के स्रोत हम नहीं बढ़ा पा रहे हैं, आवास की समस्या को हम हल नहीं कर पा रहे हैं। तो कारण जो है सबसे बड़ा वो है जनसंख्या का लगातार और तेज गति से बढ़ना, और जनसंख्या नियंत्रण पे जो भी आ, कानून बनाए गए या फिर रोक लगाने का प्रयास किया गया, कहीं ना कहीं उनकी असफलता भी इसका महत्वपूर्ण कारण है। दूसरा एक हम देखते हैं कि अत्यधिक आर्थिक विकास भी कहीं ना कहीं प्राकृतिक स्रोत जो है उनको बर्बाद करने में, उनको नष्ट करने में, पर्यावरण को हानि पहुंचाने में बहुत बड़ा कारण बनता है। बहुत ज़्यादा विकास के कारण हम देखते हैं कि सड़कें कम चौड़ी हैं तो उनको चौड़ा कर दिया जाए। अब ऐसी कंडीशन में हम उन वृक्षों को भी ध्यान नहीं देते जो सौ-सौ साल पुराने होते हैं, जो आने वाले, आने जाने वाले राहगीर को छाया देते हैं, बारिश के लिए जो महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। हम इन सब चीज़ों को एक किनारे रख देते हैं और सिर्फ हम ध्यान देते हैं कि सड़क चौड़ी हो जाएगी क्योंकि जनसंख्या बढ़ गई है, आवागमन बहुत बढ़ गया है, भीड़ भाड़ बहुत बढ़ गई है रोड पे, तो हमको रोड चौड़ी करनी है और उन वृक्षों के प्रति हम कोई भी ध्यान नहीं देते, बिल्कुल असंवेदनशील हो जाते हैं हम उस समय प्रकृति के लिए। एक महत्वपूर्ण बात ये भी है कि जनसंख्या बढ़ी है तो उद्योग धंधे भी चाहिए, लोगों को रोजगार चाहिए। उद्योग लगाने के लिए बहुत आसानी से हम पेड़ों की कटाई कर देते हैं। हम देखते हैं अपने आसपास जिस स्थान पर हम पाँच से सात से आठ साल पहले कहीं गए हो और आज हम वहाँ पर जाके देखते हैं तो वो जगह बिल्कुल बदल गई होती है। जहाँ पहले हम हरे भरे वृक्ष और ठंडी हवा की कल्पना को लेके जाते हैं, वहाँ हमको एक बंजर सी आधे कटे हुए पेड़ और इस तरह की ज़मीन दिखाई देती है। तो बहुत दुख होता है, ऐसा लगता है कि क्या कारण है, क्यों इस तरह से हम असंवेदनशील होते जा रहे हैं लगातार प्रकृति के लिए। उद्योग धंधों की हम बात करें तो कहीं ना कहीं ये बात भी सही है कि देश के आर्थिक विकास के लिए, राष्ट्रीय आय के लिए बहुत महत्वपूर्ण भूमिका ये अदा करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम भूल जाते हैं कि उसके लिए प्रकृति को आ, कितना त्याग करना पड़ा, कितना हमने प्रकृति को क्षति पहुंचाया और फिर उन उद्योग धंधों को खड़ा किया। और अब वही उद्योग धंधे शायद अपने प्रदूषक मानकों को पूरा नहीं करते और एक तरफ तो उन्होंने हरियाली के साथ छेड़छाड़ की और दूसरी तरफ वो पानी, नदियाँ, नहरों जैसी चीज़ों को भी वो लगातार गंदा करते जा रहे हैं। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी समस्या है। इस पर ये चिंतन का एक मुद्दा है कि कैसे इस समस्या को ख़त्म किया जाए।
एक महत्वपूर्ण कारण यह है कि परिवहन का विस्तार होता जा रहा है और कहीं ना कहीं हम परिवहन के विस्तार को विकास के दृष्टि से देखते हैं। अगर परिवहन का विकास हुआ है, सड़कों का विकास हुआ है, तो हमको ऐसे लगता है कि हाँ, हमारे देश का विकास हुआ है, लेकिन कहीं ना कहीं हम उसके पीछे के विनाश की जो स्थिति होती है उसको भूल जाते हैं। यहाँ एक महत्वपूर्ण कारण ये है कि प्राकृतिक असंतुलन होता जा रहा है। लगातार पेड़ों की कटाई करना, उसके बाद नदियों को पाट कर, तालाबों को पाट कर सुखा देना, ये सारी ऐसी दशाएं बनती हैं जो प्राकृतिक असंतुलन को जन्म देती हैं। पर्याप्त मात्रा में अगर पेड़ पौधे हैं, वन अगर हैं, तो वो वर्षा को आकर्षित करेंगे, सही समय पर मानसून आएगा, अच्छी बारिश होगी और यहाँ हमको अकाल जैसी समस्याओं को झेलना नहीं पड़ेगा। लेकिन कहीं ना कहीं हमने प्रकृति से छेड़छाड़ करके एक ऐसा प्राकृतिक असंतुलन पैदा कर दिया है कि किसी भी स्थिति में हमको इस तरह की जो आपदाएं हैं, चाहे वो प्राकृतिक आपदा हो, बाढ़ हो, सूखा हो, इन सभी का सामना करना तय है। एक महत्वपूर्ण कारण ये भी है कि आधुनिक तकनीक का विकास विस्तार होता जा रहा है। अब आधुनिक तकनीकों के विस्तार के साथ-साथ बहुत सारे उद्योगों का भी विकास होता जा रहा है, खनिज संसाधनों की खोज होती जा रही है और उन संसाधनों को निकालने के लिए, यूज़ करने के लिए बहुत सारे जो पेड़ पौधे हैं वो लगातार काटे जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये सारी ऐसी समस्याएं हैं जो पर्यावरण को क्षति पहुंचाने में के लिए बहुत बड़ा कारण बनती हैं। पर्यावरण के इन्हीं समस्याओं और उन समस्याओं की उत्पत्ति के कारण को देखते हुए सभी सरकारों ने, चाहे वो केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, अपने स्तर पर काफ़ी कुछ प्रयास किए। आइए कौन-कौन से प्रयास सरकार के द्वारा किए गए इस पर एक नज़र डालें। सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि भारत सरकार के द्वारा संरक्षण विभाग का गठन किया गया और इसकी महत्वपूर्ण बात ये रही कि भारत सरकार ने सन 1980 में केंद्र सरकार ने पर्यावरण संरक्षण विभाग का गठन सन 1980 में किया और जिस तरह से केंद्र सरकार के द्वारा पर्यावरण संरक्षण की बात की गई, पर्यावरण संरक्षण पर कुछ कार्य करने के प्रयास किए गए, वैसी ही अपेक्षा सभी राज्य सरकारों से की गई कि वे अपने अपने राज्यों में पर्यावरण संरक्षण के लिए जो आवश्यक हो वो कार्य करें, उस तरह की समिति का गठन करें और कहीं ना कहीं इस तरह के नियम कानून को बनाया जाए, उनका कड़ाई से पालन किया जाए, जो कि पर्यावरण को एक सुरक्षा प्रदान करने के लिए बहुत ज़रूरी हो। और इस तरह के संरक्षण विभागों का जो मुख्य कार्य था वो ये था कि किसी भी तरह से वातावरण को शुद्ध करना, पर्यावरण को बचाना और कुछ ऐसे नियम कानून लागू करना जो जिसके कारण पर्यावरण को संरक्षित करने में मदद मिल पाए।
दूसरी एक महत्वपूर्ण बात ये रही, दूसरा जो कार्य किया गया वो है संरक्षण संबंधी नीतियां बनाई गई। वातावरण को साफ रखने, स्वच्छ रखने और प्रदूषण से बचने के लिए बहुत सारी नीतियां बनाई गई, जिनमें कुछ महत्वपूर्ण नीतियां जो थी वो इस प्रकार थी। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय वन नीति 1988 और उसके बाद प्रदूषण निवारण के लिए प्रारूप नीति उन्नीस सौ इक्यानवे और इसके साथ ही साथ वन संरक्षण अधिनियम 1980 1988 भी बनाया गया। साथ ही साथ इसमें जल रोकथाम और प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम 1974 1988 बनाया गया और इसी क्रम में फिर वायु रोकथाम के लिए तथा प्रदूषण नियंत्रण के लिए भी कुछ अधिनियम बनाए गए। तो लगातार प्रयास किया जाता रहा कि किसी भी प्रकार से पर्यावरण को बचाया जा सके, सुरक्षित रखा जा सके, संरक्षित रखा जा सके, साफ सुथरा रखा जा सके। इसी क्रम में आगे राष्ट्रीय वन्य जीव कार्य योजना भी चलाई गई। साथ ही साथ व्यापक संरक्षण अधिनियम 1986 लागू किया गया। 1986 में इस अधिनियम को जब लागू किया गया तो इसका एक मुख्य उद्देश्य यह था कि इसके पहले जो वन्य जीव संरक्षण के लिए और प्रकृति संरक्षण के लिए जिन नीतियों का निर्माण किया गया था, हालांकि उसमें व्यापक सफलता भी मिली, लेकिन कुछ नीतियां जो असफल थी उसके कारणों को ध्यान में रखा गया, क्या क्या उसमें कमियां रह गई उसको ध्यान में रखा गया और फिर उसी को का रूप परिवर्तन करके उस व्यापक संरक्षण अधिनियम 1986 लाया गया। अब अगर हम बात करें कि कौन-कौन से ऐसे कारण थे जिसके कारण पूर्व की इतनी सारी नीतियां होने के बाद भी जिसके लिए व्यापक संरक्षण अधिनियम 1986 लाया गया। तो यहाँ पर जैसे कि हमने सबसे पहले देखा कि एक तो पूर्व में जो अधिनियम बनाए गए उनमें जो छोटी मोटी कमियाँ थी उनको दूर करने का प्रयास किया गया और उसके बाद देखा गया कि केंद्र और राज्य सरकार को इसके अंतर्गत व्यापक अधिकार दिए जाएं, उनका एक अधिकार क्षेत्र सुनिश्चित किया जाए जिससे वो फ्री होकर, स्वतंत्र होकर अपने अपने राज्यों के लिए पर्यावरण संरक्षण के लिए नीतियाँ निर्धारित कर सकें। साथ ही साथ इसमें एक बात और ये देखी गई कि व्यापक रूप से इसको लागू करने का प्रयास किया गया और जैसे कि बहुत सारी नीतियाँ बनती हैं, कई नीतियाँ ऐसी होती हैं जो केवल कागज़ों पर होती है, कड़ाई से उनका पालन नहीं होता है और वो सिर्फ एक नीति ही रह जाती है, कार्य रूप में परिणत नहीं हो पाती। तो क्यों ऐसा होता है, इसको ध्यान में रखते हुए सभी सरकारों से अपेक्षा की गई कि जो भी नीतियाँ बनाई जाए उनका कड़ाई से पालन किया जाए, लोगों को प्रकृति के प्रति किस तरह से प्रदूषण की कितनी समस्याएं हैं इनसे उनको जागरूक कराया जाए और प्रयास कराया जाए कि जो भी नियम कानून पर्यावरण संरक्षण के लिए बनाए जा रहे हैं उनको वो फॉलो कर सकें। आ, साथ ही नवीन आर्थिक नीति बनाई गई इन्हीं इसी के क्रम में आगे। आ, तो जब हम नवीन आर्थिक नीति की बात करते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि नवीन आर्थिक नीति के तहत जो सरकार है उन्होंने पर्यावरण संरक्षण के लिए बहुत सारे नए नए कार्यक्रम तैयार करने पर बल दिया। कुछ इस तरह के कार्यक्रम बनाए गए जिससे लोगों को पर्यावरण के प्रति जागरूक किया जा सके, पर्यावरण संरक्षण की भावनाएँ उन, उनके अंतर्गत लाई जा सके, स्वच्छता की भावना का विकास किया जा सके। साथ ही साथ कुछ महत्वपूर्ण विषय जो इसके अंतर्गत शामिल किए गए उन पर एक नज़र डालें तो यहाँ सबसे पहले हम देखते हैं कि वनों और सामुद्रिक जीवन तथा पर्वत पारिस्थितिक प्रणालियों सहित जो जैव विविधता जो पाई जाती है वहाँ उसके संरक्षण की बात इसके अंतर्गत की गई। दूसरा एक महत्वपूर्ण बात यह देखा गया कि मिट्टी के संरक्षण के उपाय किए गए। जैसे कि हमने पहले भी देखा कि मिट्टी जो है उनकी उर्वरता घटती जा रही है, चाहे वो कीटनाशक दवाइयों के प्रयोग से हो, उर्वरकों के छिड़काव से, खेतों में होने किए जाने वाले जो केमिकल हैं उनके छिड़काव से, तो मिट्टी को कम से कम बचाया जाए, उसको संरक्षित किया जाए। और इसी को देखते हुए रासायनिक खाद के प्रयोग को कम करके फिर प्राकृतिक खाद के प्रयोग पर फिर से बल दिया जाने लगा। दूसरा एक तो पेड़ पौधों की कमी के कारण, पेड़ पौधों की लगातार कटाई के कारण जो वर्षा का जो जल होता है वो मिट्टी को बहा ले जाता है नदियों की ओर, तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण समस्या थी मिट्टी की कटाई की। तो कुल मिलाकर मिट्टी को संरक्षित करने के लिए कुछ नियम, कुछ योजनाएं तैयार की गई इसके अंतर्गत।
आ, और एक सबसे महत्वपूर्ण बात, पानी को दूषित होने से बचाने के प्रयास किए गए और इस दिशा में लोगों को स्वच्छ जल के प्रति जागरूक किया गया। अस्वच्छ जल का लोगों के स्वास्थ्य पर कितना विपरीत प्रभाव पड़ता है, इसके बारे में लोगों को जागरूक करना, किस तरह से नदियों के जल को अस्वच्छ होने से, दूषित होने से बचाया जाए, किस तरह से वर्षा के जल को संरक्षित किया जाए, इसके लिए रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम के बारे में लोगों को जागरूक किया गया। तो ये सारे कार्यक्रम इसके अंतर्गत चलाए गए। साथ ही साथ स्वच्छ पर्यावरण मामलों का निवारण और निपटारा भी इसमें शामिल किया गया। कई बार सरकार ने जो नियम बनाए हैं स्वच्छता को ध्यान में रखते हुए, बहुत से नियम ऐसे हैं जिनमें कुछ दंड प्रावधान भी शामिल किए गए, अस्वच्छता के लिए कुछ दंड भी निर्धारित किए गए, तो उनसे संबंधित जो मामले हैं उनका निपटारा करना भी इसके अंतर्गत शामिल किया गया जब हम बात करते हैं नवीन आर्थिक नीति की। वैसे ही एक सबसे बहुत बड़ी समस्या जिसके बारे में हमने जाना है, औद्योगिक प्रदूषण की। उद्योगों के द्वारा जो जहरीली गैसें जो निकल रही हैं, धुआं जो निकल रहा है, हमने देखा कि चिमनी का स्तर बढ़ाने के लिए, हाइट बढ़ाने के लिए बहुत से मानक निर्धारित किए गए, लेकिन कहीं ना कहीं उन मानकों को फॉलो नहीं किया गया और पर्यावरण प्रदूषण, वायु प्रदूषण का वो एक बहुत बड़ा कारण बने। इनके जो अपशिष्ट हैं, औद्योग उद्योगों से निकलने वाले जो केमिकल्स हैं, गंदे जो अवशेष हैं, उनका जो बहाव था वो नदियों की ओर किया गया, तालाबों की ओर किया गया। उससे जो एक विपरीत परिस्थितियाँ जो उत्पन्न हुई पर्यावरण को लेकर, इसकी रोकथाम के लिए कौन-कौन से व्यापक प्रयास किए जा सकते हैं, क्या व्यापक प्रयास किए जा सकते हैं, इन सब दिशाओं में काम किया गया। साथ ही एक महत्वपूर्ण बात इसमें यह भी रही कि शहरी पर्यावरणीय मामलों का भी निपटारा किया गया। ज़्यादातर जो अशुद्ध वातावरण, पर्यावरण को क्षति पहुंचाने के जो अधिकतर मामले हैं वो शहरी क्षेत्रों में ही देखे जाते हैं। हम आज भी देखते हैं कि गांव की जो जलवायु होती है, गांव का जो वातावरण होता है, वो अभी भी स्वच्छ, हवादार और स्वास्थ्य के लिए लाभप्रद लगता है। लेकिन शहरी क्षेत्रों में जो विकास को ध्यान में रखते हुए और प्राकृतिक संसाधनों से, प्रकृति से, पर्यावरण से, पेड़ पौधों से जो छेड़छाड़ की गई, उसका जो दुष्परिणाम देखने को मिल रहा है, उसको रोकने के लिए बहुत से नियम कानून बनाए गए और इस मामलों में जो भी केस आए, जो भी लोगों की दलीलें आई, उनको, उनका निपटारा करने के लिए इसके अंतर्गत कार्य किया गया। एक महत्वपूर्ण बात इसमें यह भी शामिल की गई कि लोगों को पर्यावरण के प्रति जागरूक करने के लिए कुछ प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाया जाना, पर्यावरण शिक्षा पर जोर दिया जाना और इसके लिए विभिन्न कक्षाओं में पर्यावरण के महत्ता को शामिल करते हुए, दिखाते हुए कुछ अध्यायों का रखा जाना, इन सब बातों पर भी विचार किया गया।
साथ ही जो एक महत्वपूर्ण बात यह है कि ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों की भी बात इसके अंतर की गई कि प्राकृतिक ऊर्जा के जो स्रोत हैं उनका लगातार जो दुरुपयोग हो रहा है और आने वाले समय में उसके जो व्यापक हानिकारक प्रभाव पड़ने वाले हैं उसको रोकने के लिए, उनको सीमित करने के लिए ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों की खोज की भी बात कही की गई। तो ये जो नवीन आर्थिक नीति थी अपने आप में काफ़ी सशक्त इसके अंतर्गत जो योजनाएँ थी वो शामिल की गई, काफ़ी हद तक उसमें सफलता भी मिली और फिर बहुत सी योजनाएँ हैं जो आज भी चल रही हैं। अगर हम बात करें पर्यावरण संरक्षण संबंधी सुझाव की तो समान स्तर पर हम कुछ ऐसे सुझाव दे सकते हैं जिसके अंतर्गत एक तो पर्यावरण प्रदूषण के लिए मानक निर्धारित किया जाए। बड़े बड़े उद्योगों की जो चिमनियां हैं उनकी हाइट कितनी हो, गाड़ियों से निकलने वाला जो धुआं है उसके लिए मानक निर्धारित किया जाए, जल जो है उसकी शुद्धता के लिए एक मानक निर्धारित किया जाए। तो इस तरह से मानक निर्धारित किया जाए और इनका जो कड़ाई से पालन कराया जाए, ऐसा प्रयास किया जाए। उसके बाद केंद्रीय और राज्य सरकार जो है वो प्रदूषण मंडल का ये गठन करें और इसके अंतर्गत उन सभी नियमों कानूनों को बनाया जाए जो प्रकृति को स्वस्थ रखने में, स्वच्छ रखने में और प्रदूषण मुक्त रहित रखने में सहयोगी हों। तीसरा एक सुझाव यहाँ पर यह दिया गया है कि प्रदूषण के स्रोतों का पता लगाना, वास्तव में प्रदूषण हो कहाँ से रहा है, घरेलू प्रदूषण जो है वो कहाँ से हो रहा है, आ, किस वजह से हो रहा है, औद्योगिक प्रदूषण जो है उसका क्या कारण है, आ, इन सब चीज़ों का पता लगाना इसके अंतर्गत शामिल किया गया। एक सुझाव ये भी दिया गया कि पर्यावरण संबंधी कानून जो बनाए गए, हमने देखे कि बहुत सारे नियम, अधिनियम, नीतियां, कानून निर्धारित किए गए, लेकिन शायद उसके बाद भी अगर पर्यावरण अस्वच्छ है तो कहीं ना कहीं इन नियमों का, इन नीतियों का कड़ाई से पालन नहीं किया जा रहा है। तो ऐसा प्रयास किया जाए कि लोगों को एक तो पर्यावरण के प्रति जागरूक किया जाए, दूसरा पर्यावरण में अस्वच्छता फैलाने के लिए अगर एक सही तरीके से उनको नहीं समझाया जा सकता तो एक दंडनीय कुछ नीतियाँ उसके लिए बनाई जाए और दंड का भी प्रावधान रखा जाए। पर्यावरण प्रदूषण की रोकथाम के लिए जनता, गैर सरकारी संस्थान, स्वयंसेवी संस्थान के आगे आने की भी बात कही गई और साथ ही साथ सभी परियोजनाओं और जो भी कार्यकलाप, जो भी कार्य योजनाएँ पर्यावरण संरक्षण के संबंध में बनाई गई, निष्पक्षता से उनका संचालन किया जाए। केवल पेपर पर ही वो ना रह जाए या किसी कारणवश वो स्थगित ना हो जाए, असफल ना हो जाए, इसका प्रयास किया जाए। तो ये तो बात थी पर्यावरण को किस प्रकार संरक्षित रखा जाए, सुरक्षित रखा जाए। अब हम पर्यावरण से ही संबंधित एक दूसरी अवधारणा यानी कि धारणीय विकास को जानेंगे। धारणीय विकास के अर्थ की अगर हम बात करें तो ये एक ऐसा विकास है जिसके संबंध में ये प्रयास किया जाता है कि पर्यावरण को क्षति पहुंचाए बिना विकास की प्रक्रिया को भी पूरा किया जा सके। दूसरा एक पहलू इसका ये भी कहता है कि भविष्य को ध्यान में रखते हुए विकास किया जाना भी जरूरी है। वर्तमान पीढ़ी के साथ-साथ जो विकास है वो भविष्य तक जाए ये भी जरूरी है, लेकिन प्रयास किया जाए कि उस विकास के पीछे विनाश ना होने पाए। जैसे कि हमने इस अध्याय में देखा कि चाहे हम बात करें परिवहन के विकास की, रोजगार के अवसरों की, तो कहीं ना कहीं हम इस तरह का विकास तो कर लेते हैं, लेकिन इस विकास के बदले प्रकृति को एक बहुत बड़ा मूल्य चुकाना पड़ता है, या कहा जाए तो प्रकृति का विनाश करके ही हम इस विकास को पूरा कर पाते हैं। लेकिन धारणीय विकास एक ऐसी अवधारणा है जिसमें सतत प्रयास किया जाता है कि विकास भी होता रहे, लेकिन ऐसा विकास हो कि पर्यावरण को किसी प्रकार की क्षति ना पहुंचे। जब हम बात करते हैं धारणीय विकास की, तो इसके अंतर्गत कुछ बिंदुओं को शामिल किया जाता है, जैसे कि धारणीय विकास के अंतर्गत भावी पीढ़ी पर किसी प्रकार का प्रतिकूल प्रभाव ना पड़े, पर्यावरण संरक्षित और सुरक्षित बना रहे, इस उद्देश्य को ध्यान में रखकर कार्य करता है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात ये कि इस बात का भी ध्यान रखा जाता है कि भावी पीढ़ी की जो आवश्यकताएं हैं वो भी पूरी होती रहें। अगर हम केवल एक पहलू पर ध्यान दें, पर्यावरण संरक्षण सुरक्षा पर ही ध्यान दें, तो कहीं ना कहीं एक बात ये भी सही होगी कि आने वाले जो भविष्य, आने वाली जो पीढ़ी है, शायद हम उनको पर्याप्त मात्रा में रोजगार ना दे पाएँ और शायद हम उनको पर्याप्त मात्रा में परिवहन सुविधाएं ना दे पाएँ। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए विकास तो हमको करना है, भविष्य के लिए, भावी पीढ़ी के लिए हमको एक अच्छा वातावरण तो निर्मित करना है, लेकिन उसके साथ-साथ प्रकृति को भी ध्यान में रखना है। अब अगर हम बात करें इसकी एक निश्चित परिभाषा की, तो वास्तव में धारणीय विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत भावी पीढ़ी की आवश्यकताओं को पूरा किया जाता है और ऐसी आवश्यकताएं प्रकृति को हानि पहुंचाए बिना ही पूरी की जाए, इसका प्रयास किया जाता है। धारणीय विकास में हम देखते हैं कि इसकी अपनी कुछ विशेषताएं भी होती हैं। इनकी विशेषताओं पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि इसके अंतर्गत दीर्घकालीन विकास पर ध्यान दिया जाता है। हम जब बात करें भावी पीढ़ी की, यानी कि वर्तमान में जो है उससे काफ़ी अच्छी स्थिति हम अपने भविष्य को दें, अपनी आने वाली पीढ़ी को दें, तो कहीं ना कहीं हम बहुत दूर की सोच रखते हैं। दीर्घकालीन अवधारणाओं पर ये पूरा का पूरा धारणीय विकास आधारित है।
दूसरा हम यहाँ पर देखते हैं कि प्राकृतिक संसाधनों का बहुत अधिक शोषण रोकना है। हालाँकि कई बार बहुत ज़रूरी हो जाता है थोड़ा बहुत प्रकृति से सामंजस्य स्थापित करना, कई बार कुछ पेड़ों की कटाई भी ज़रूरी हो जाती है, लेकिन बहुत ज़्यादा इनको नुकसान ना पहुंचाया जाए, जितना बहुत ज़रूरी हो केवल उतने ही पेड़ पौधों की कटाई की जाए, इस चीज़ को ध्यान में रखा जाता है। तीसरी एक विशेषता इसके अंतर्गत ये देखी जाती है कि प्रदूषण पर नियंत्रण के यथासंभव प्रयास किए जाने चाहिए। जहाँ तक हो सके प्राकृतिक संसाधनों का दुरुपयोग ना हो बल्कि उनका दोहन हो और जितना हो सके प्रदूषण पर रोकथाम लगाई जाए और उसके साथ-साथ विकास किया जाए, इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है। अब अगर हम देखें कि धारणीय विकास और आर्थिक विकास में अंतर क्या है, हमने धारणीय विकास के बारे में जाना कि ये किस प्रकार, कैसी अवधारणा है, कैसे काम करती है। आर्थिक विकास के लिए हमने पूर्व के अध्यायों में पढ़ा कि किस प्रकार आर्थिक विकास की प्रक्रिया चलती है। अगर हम दोनों में अंतर की बात करें तो जो कुछ आधार होंगे अंतर के, उस पर हम ये कह सकते हैं कि वास्तव में जो धारणीय विकास है ये पर्यावरण संरक्षण की अवधारणा पर आधारित है और दूसरी ओर जब हम आर्थिक विकास पर बात करते हैं तो ये पर्यावरण संरक्षण को ध्यान में नहीं रखता है। इसका एकमात्र उद्देश्य होता है कि कैसे भी करके आर्थिक विकास किया जाए, रोजगार के साधनों को बढ़ाया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि की जाए। एक अंतर यहाँ पर यह भी देखने को मिलता है कि धारणीय विकास की जो धारणा है वो प्राकृतिक संसाधनों के उचित प्रयोग से होती है और उचित प्रयोग करते हुए विकास की अवधारणा को के साथ आगे बढ़ती है। लेकिन आर्थिक विकास जो होता है उसका एकमात्र उद्देश्य केवल आर्थिक विकास, धन संबंधी विकास, धन संबंधी योजनाएं होती हैं। उसका प्रकृति पर क्या प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है इस पर किसी प्रकार का कोई ध्यान नहीं दिया जाता। वैसे ही एक महत्वपूर्ण अंतर हम ये भी देखते हैं कि धारणीय विकास जो है उसमें कुछ अपने विकास की आवश्यक शर्तें होती है, यानी कि विकास तो होना है लेकिन इसके साथ-साथ प्रदूषण नियंत्रण, जनसंख्या वृद्धि और साथ-साथ जो वातावरण पर्यावरण की जो सुरक्षा है, इन सब को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ना है। लेकिन जब हम बात करते हैं आर्थिक विकास की तो उसमें प्रकृति पर आधारित कोई आवश्यक शर्त नहीं होती है। अब हम बात करें धारणीय विकास की रणनीतियों की, कैसे रणनीति तैयार की जाए, कैसे धारणीय विकास की अवधारणा को एक नया रूप दिया जाए, किस तरह से इसको कार्य रूप में परिणत किया जाए। तो सबसे पहले हम ये कर सकते हैं कि जो गैर परंपरागत ऊर्जा के जो स्रोत हैं, जैसे हम सूर्य का प्रकाश, वायु, जल, ये जो स्रोत हैं, कुछ ईंधन है और साथ-साथ परमाणु ऊर्जा जो है, इस तरह के जो ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत हैं, इनका प्रयोग ऐसे प्रभावशाली ढंग से किया जाए कि प्रकृति भी सुरक्षित रहे और विकास भी सुनिश्चित हो सके। दूसरा एक काम ये भी किया जा सकता है कि लघु जो जलीय संयंत्र है उनका प्रयोग किया जा सकता है, जिससे जल का एक सदुपयोग भी किया जा सके और जल प्रदूषित भी ना हो। तीसरा, जैसे कि हमने पिछले अध्याय में गोबर गैस संयंत्रों के बारे में बात की, तो गोबर गैस संयंत्रों को अगर हम स्थापित करते हैं, उनका, उनको अगर हम यूज़ करते हैं, तो एक तरफ जो गाय का जो गोबर है उससे अगर अस्वच्छता फैलती है तो उसको फैलने से रोका जा सकता है और इसको ऊर्जा के एक स्रोत के रूप में इसको हम प्रयोग कर सकते हैं। तीसरा, यहाँ पर परंपरागत जीवन पद्धति को अपनाने की बात कही गई है, यानी अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा सा हमको चेंज करना है। गाड़ियों का हम प्रयोग करते हैं, फोर व्हीलर्स चाहे टू व्हीलर्स का प्रयोग करते हैं, तो हम कई बार देखते हैं कि एक तो इनसे निकलने वाला जो काला धुआं है वो पूरी प्रकृति को प्रदूषित करता है। दूसरा, हम बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं इन वाहनों का, थोड़ी सी दूरी में आने जाने के लिए भी हम फोर व्हीलर्स या टू व्हीलर्स का प्रयोग करते हैं। उसके स्थान पर हम साइकिल का प्रयोग कर सकते हैं, हम वॉकिंग कर सकते हैं, पैदल आना जाना कर सकते हैं, जिससे हमारा स्वास्थ्य भी सही रहेगा, पर्यावरण भी को भी प्रदूषण से बचाया जा सकेगा और साथ ही साथ ईंधन का जो बढ़ता हुआ लोड है वो उसको भी कम किया जा सकता है। और दूसरी ओर हम देखते हैं कि एयर कंडीशनर का प्रयोग जो है वो आजकल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। ये एक और घर को ठंडा तो करता है, लेकिन कहीं ना कहीं प्रकृति के लिए जो गर्म हवाएं जो निकलती है वो प्रकृति के लिए बहुत हानिकारक होती हैं। तो एयर कंडीशनर्स का कम से कम प्रयोग किया जाए और अपने लाइफस्टाइल को ज़्यादा से ज़्यादा नेचर से यानी कि प्रकृति से जोड़ के रखा जाए, जिससे हमारा एक तो स्वास्थ्य भी सही रहे, दूसरा प्रकृति से हमारा संबंध बना रहे और हम उसकी स्वच्छता, उसके संरक्षण के प्रति जागरूक बने रहें। अगला एक महत्वपूर्ण कार्य ये किया जा सकता है कि जैविक कंपोस्ट खाद एवं कीटनाशक का जो प्रयोग है वो किसानों के लिए जो है वो लाभप्रद होता है। तो रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग करने या रासायनिक कीटनाशकों के प्रयोग की जगह अगर हम जैविक खाद का प्रयोग करें तो जो अपशिष्ट पदार्थ है उनका सदुपयोग हो सकेगा और मिट्टी का संरक्षण, जैसे कि हमने देखा कि उर्वरा शक्ति का लगातार ह्रास हो रहा है रासायनिक खाद के प्रयोग से, रासायनिक कीटनाशकों के प्रयोग से, तो इस समस्या को भी काफ़ी हद तक कम किया जा सकेगा।
तो आपने देखा कि किस प्रकार पर्यावरण और धारणीय विकास दोनों ही अपने आप में एक ऐसी अवधारणा है जो कहीं ना कहीं मनुष्य का एक सीधा-सीधा संबंध प्रकृति से या पर्यावरण से जोड़ती है। और न केवल मनुष्य बल्कि सभी सजीव चीज़ें जिनके जिनको जीने के लिए धरती पर जीवित रहने के लिए कहीं ना कहीं प्रकृति से जुड़े रहना, एक स्वच्छ वातावरण से जुड़े रहना ज़रूरी है। और यही कारण है कि कहीं ना कहीं हमको इस बात के लिए संकल्पित होना ही पड़ेगा कि विकास तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन हमको हमेशा ये ध्यान रखना है कि इस तरह का विकास हो कि उसके पीछे प्रकृति का विनाश ना हो सके।